हेलो गाइस, तो आज बनाते हैं मेरा फेवरेट baingan ka bharta. बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी एक रेसिपी है, बनाना बेहद आसान, एकदम ऑथेंटिक तरीके से baingan ka bharta बनाएंगे। जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के बैंगन ले लिए हैं, गोल बैंगन लिए हैं और दो टमाटर ले लिए हैं। अब क्या करना है, बैंगन में ना हमें बाहर से इस तरह से सरसों का ऑयल लगा देना है। सरसों का ऑयल लगाने से क्या होता है, ये अच्छे से पक भी जाता है और सरसों के ऑयल की जो फ्रेग्रेंस है ना वो बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने बाहर से ना इसमें सरसों का ऑयल लगा दिया है। इसी तरह से टमाटर पे भी हम सरसों का ऑयल लगा देंगे। इंपॉर्टेंट स्टेप है, ज़रूर करें, स्किप ना करें। अब क्या करना है, बैंगन को ना हम इस तरह से कट लगा लेंगे फ्रेंड्स। तो बैंगन इस तरह से कट लगा के ना अंदर हमें पता भी चल जाता है कि इसमें कोई कीड़ा ना हो और अच्छे से ये पक भी जाता है, इसलिए इस तरह से कट ज़रूर लगाएं। कुछ लोग baingan ka bharta जो है वो बॉईल करके बनाते हैं, लेकिन उसमें वो बात नहीं आती जो कि बैंगन को भुनने वाले भरते में आती है। बैंगन को भून के जो भरता बनाया जाता है ना फ्रेंड्स, उसका तो टेस्ट ही लाजवाब होता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने दोनों बैंगन जो है वो कट कर लिए हैं और अच्छे से चेक कर लिए हैं कि अंदर से कहीं से ख़राब ना हो, कोई कीड़ा ना हो। अब मैंने क्या किया, गैस पे मैंने इस तरह की जाली रख दी। आपके पास हो तो रख दें, अदरवाइज़ क्या करें, डायरेक्ट ही बैंगन को भून लें। गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे ऑन कर दी और अब हम क्या करेंगे ना, इसे इसके ऊपर भून देंगे। अगर आप चूल्हे पे बनाते हैं खाना तो उसमें तो बहुत ही बढ़िया ये भुन जाता है और उसका स्मोकी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। लेकिन आजकल सारे ही गैस यूज़ करते हैं, तो इस तरह से कोई जाली रख ले या डायरेक्ट आप चूल्हे पे रखकर भी ना इसे भून सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास ये जाली थी तो ये चारों चीज़ें जो हैं वो एक साथ ही भुन जाएंगी। अगर नहीं होती तो मैं एक एक करके सब चीज़ों को भून लेती। और देखिए हमें अच्छे से ना बैंगन को पलट पलट कर दोनों तरफ से भून लेना है। उसी तरह से टमाटर को भी हमें अच्छे से भून लेना है। इसी में आप चाहे तो लहसुन को भी ऐसे ही भून के ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं उसको ऐसे नहीं भून रही हूँ। मैं इसमें बैंगन और टमाटर को ही इस तरह से भून के अच्छे से पका लूँगी। और देखिए बैंगन जब चारों तरफ से बढ़िया से भुन गया, अब मैंने क्या किया, इसे खड़ा कर दिया ताकि ये नीचे से भी बढ़िया से भुन जाए। और ये जो हमने इसमें सरसों का ऑयल लगाया है ना, उसकी वजह से इसका छिलका भी आसानी से उतर जाएगा। तो ये भी एक ज़रूरी टिप है कि आप सरसों का ऑयल ज़रूर लगाएं, उससे एक स्मोकी फ्लेवर भी ऐड होता है और छिलका भी आसानी से निकल जाता है। तो देखिए हमारे बैंगन टमाटर एकदम बढ़िया से जो है ना भुन रहे हैं। तो अच्छे से इन्हें भुनना है, बढ़िया से इसका कलर हम हमें चाहिए। तो देखिए यहाँ पे बैंगन और टमाटर जो है अच्छे से भुन गए हैं, लेकिन अभी इसको थोड़ा टाइम लगेगा। अभी बैंगन जो है उसका कलर काफ़ी हद तक चेंज नहीं हुआ है। आप नीचे से देख सकते हैं एकदम बढ़िया से ब्लैक ब्लैक हो गया है। तो इस तरह से बैंगन को ना आपको बहुत ही पेशेंटली भुनना होगा फ्रेंड्स। बैंगन यहाँ पे अच्छे से भुन जाएंगे ना तो वो बढ़िया से गल भी जाते हैं और छिलका भी आसानी से निकल जाता है। तो बीच बीच में टमाटर को भी ना आप रोटेट करते हुए अच्छे से भूनते रहें।
मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं किस किस को baingan ka bharta मेरी तरह बहुत पसंद है। मुझे तो रोटी पूरी पराठे के साथ या फिर चावल के साथ भी baingan ka bharta बहुत यम लगता है। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही मज़ा आएगा इस रेसिपी को बनाने में भी और खाने में भी। तो देखिए जैसे जैसे ये पकते जाएंगे ना, मैं इन्हें निकालती जाऊंगी। एक टमाटर बढ़िया से भुन गया था, मैंने उसे उठा दिया। इसी तरह से मैं दूसरे टमाटर को भी अब अच्छे से भून के मैंने उठा दिया है। बैंगन भी हमारे बढ़िया से भुन गए हैं। तो एक नाइफ़ की हेल्प से मैं चेक कर लूँगी। देखिए बढ़िया से बैंगन गल गए हैं, दोनों बैंगन गल गए हैं अच्छे से। तो अब मैं ना इन्हें निकाल लूँगी। ये देखिए एकदम बढ़िया कलर इन पे आ गया है। इससे ज़्यादा भी आप चाहें तो थोड़ी देर और पका सकते हैं, लेकिन इसे जलाएं ना। अब क्या करना है, इस टाइम पे ये बहुत गर्म है तो हम क्या करेंगे ना, एक नाइफ़ की हेल्प से ही देखिए यहाँ पे इसके छिलके को रिमूव कर लेंगे। तो अगर आप इसके छिलके को गरम-गरम में ही रिमूव करेंगे ना तो बहुत आसानी से छिलका रिमूव हो जाएगा। अदरवाइज़ ठंडा होने पे ना इसका छिलका रिमूव करने में थोड़ी सी दिक्कत आपको आ सकती है, इसलिए गरम-गरम में ही ना आप छिलके को रिमूव कर लें। और फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि मेरी कोई भी रेसिपी अपलोड हो ना तो उसकी नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और देखिए यहाँ पे मैंने सारा छिलका निकाल लिया। इसी तरह से टमाटर के भी मैं छिलके को निकाल लूँगी। और आप देख सकते हैं टमाटर का छिलका कितनी आसानी से यहाँ पे निकल गया है। तो सारे बैंगन और टमाटर को छील लेने के बाद अब हमें क्या करना है, हमें इन्हें मैश कर लेना है। देखिए यहाँ पे मैंने बैंगन ले लिए, अब इसकी डंडी को मैं निकाल दूंगी। आप चाहें तो ये डंडी जब तड़का लगाएंगे ना उसमें इसे ऐड कर सकते हैं। और अब क्या करना है, इसे इस तरह से मैश कर लेना है। कुछ लोग ऐसे ही कच्चे में सरसों का ऑयल ऐड करके इसे बना लेते हैं, लेकिन हम इसे फर्दर पकाएंगे। तो यहाँ मैंने गैस पे रख ली कढ़ाई और उसमें ऐड कर दिया ऑयल। तो मैंने यहाँ पे एक कड़छी ऑयल की ऐड कर दी है। फ्रेंड्स ये भरता बहुत ही यम बनता है, एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो अब देखिए ऑयल जो है वो अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इस गर्म ऑयल में मैं ऐड कर दूंगी जीरा। जीरा जैसे ही चटक जाए इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का प्याज चॉप कर लिया था, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और फिर हमें प्याज को भून लेना है। प्याज को तब तक भूनना है जब तक ये ट्रांसल्यूसेंट ना हो जाए। तो यहाँ पे अब हम प्याज को भून लेंगे। ऐसी बहुत सी रेसिपीज़ मैंने आपके साथ शेयर की हैं फ्रेंड्स। पनीर की रेसिपीज़ बहुत सारी मैंने आपके साथ शेयर की हैं, वो रेसिपीज़ भी चेक ज़रूर कर लें। और देखिए प्याज का यहाँ पे कलर चेंज हो गया है। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाए, अच्छे से ये भुन जाए, अब हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ऐड करने वाली हूँ थोड़ा सा अदरक ग्रेट किया हुआ और लहसुन। आप चाहें तो अदरक को ना बारीक चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं। जब इसके चंक्स मुँह में आते हैं बहुत टेस्टी लगते हैं। और इसी के साथ अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी कश्मीरी लाल मिर्च, एक बढ़िया से कलर के लिए, एकदम बढ़िया सा कलर आना चाहिए सब्जी में।
और देखिए कितना बढ़िया कलर ऑयल में आ गया है। और अब हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। तो अब नेक्स्ट मैं इसमें ऐड कर दूंगी टमाटर। तो मैंने यहाँ पे जो दो टमाटर आपके सामने रोस्ट किए थे बैंगन के साथ, वो भी अच्छे से मैश कर लिए हैं, वो इसमें ऐड कर दिए हैं। तो इसमें एक स्मोकी सा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स, जो बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी ये भरता बनता है। जिस तरह से हमने बैंगन और टमाटर को रोस्ट किया है ना, उससे इसमें जो स्मोकी फ्लेवर आता है वो इसमें चार चांद लगा देता है। नमक मैंने यहाँ पे स्वाद अनुसार ऐड कर दिया है, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम ज़्यादा एडजस्ट कर ले। अब इसमें ऐड कर देंगे हम कुछ मसाले। सबसे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे वन फोर टीस्पून हल्दी। इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर। तो मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर दिया है। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड कर दूंगी गरम मसाला पाउडर। तो मैंने एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड कर दिया है और अब इन सब चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो अब इसमें मैं अपनी फेवरेट चीज़ ऐड करने वाली हूँ जो कि है मटर। तो ये फ्रेंड्स मटर मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। ये फ्रोज़न मटर हैं जो मैंने इसमें ऐड किए हैं। और अब इसी के साथ इसमें जाएगा बैंगन जो हमने मैश करके रखे थे। और देखिए कितना बढ़िया कलर हमारे बैंगन के भरते में आ रहा है। इसे देख के ना मुझे अपने बचपन की याद आ जाती है, जब टिफ़िन में मम्मी इसे पैक करके दिया करती थी और हम स्कूल में इसे बढ़िया से इंजॉय करते थे। तो फ्रेंड्स आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी है। एक बार इसे ज़रूर बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो अब इसे थोड़ी देर हमें पकाना है। मैंने जो मटर है वो भी इसमें बॉइल्ड ऐड किए हैं, तो ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर मटर थोड़े कच्चे हैं तो इसे थोड़ी देर पका लें, अदरवाइज़ मटर मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि इसमें बॉइल्ड ही ऐड करें। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे घी ऐड कर दिया है एक अच्छा से फ्लेवर के लिए। और बस देखिए हमारा बढ़िया टेस्टी baingan ka bharta बन करके रेडी हो गया है। इसे आप सर्व कर सकते हैं पूरी पराठा, रोटी, चावल के साथ। थोड़ा सा स्पाइसीनेस देने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा जाता है तो मैंने तो ऐड कर दी है। अगर आपको अच्छी ना लगे, आप तीखा कम खाते हो तो फ्रेंड्स आप कम ऐड कर दें। और इसे ढक कर ना एक मिनट के लिए मैं पका लूँगी, बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं पकाना है, बस ये ऑयल रिलीज़ कर दे इतना हम इसे पका लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो भरता है वो बन करके रेडी हो गया है, इसने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है। तो फटाफट से इस रेसिपी को आप ट्राई कर लें और मुझे ज़रूर बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, भरता हो गया है बन करके तैयार। फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई करें, मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है। आपको इस रेसिपी को ट्राई करना है। Thank you for watching.